कुदरत का करिश्मा तो देखो, उस रात दो घटनाएं हुई। केजीएफ भी मिल गया और वो भी पैदा हो गया।
क्या KGF chapter 2 की कहानी रिलीज से पहले ही लीक हो चुकी है? आखिर किस बात के लिए यश और अधीरा के बीच जंग छिड़ जाएगी? हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं बॉलीग्राड स्टूडियोज, मैं हूं Sonika Jayal. Film KGF chapter 2 को लेकर दर्शकों के बीच जैसी उत्सुकता इन दिनों देखने को मिल रही है, वैसी उत्सुकता कभी अमिताभ बच्चन की फिल्मों के लिए ही रहा करती थी। अमिताभ बच्चन जैसा एंग्री मैन इस फिल्म से लौटा है। फिल्म का पहला चैप्टर हिंदी पट्टी में खूब कामयाब रहा। अब बारी अध्याय क्रमांक 2 की है, यानी कि KGF chapter 2 की है, जिसका टीज़र रिलीज़ हो चुका है। इस पिक्चर की कहानी लीक हो चुकी है। इसी के साथ जो हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों, KGF chapter 2 की कहानी वहीं से शुरू होगी जहां इस फिल्म का पहला भाग खत्म हुआ। कहानी में जैसा कि अभिनेता यश के किरदार रॉकी ने अपनी मरती हुई मां से वादा किया था कि वो गरीबी में अपना दम नहीं तोड़ेगा, उसका ये वादा दूसरे भाग में भी जारी रहेगा। इसकी झलक तो KGF chapter 2 के टीजर में आपने देखी ली। रॉकी काफ़ी बड़ा भी हो गया है और समझदार भी। उसका सपना है कि वो सोने के व्यापार का राज करे और राजा बन जाए। इसी काम के लिए वो तत्पर है। KGF chapter 2 का मुख्य किरदार रॉकी इतना समझदार है कि वो राजनीति के गंदे खेल और माफियाओं के बीच बनते समीकरणों को समझने लगा है। उसका लक्ष्य अपने दुश्मनों का खात्मा करना और उन्हें सबक सिखाना है। लेकिन अभिनेत्री Raveena Tandon के किरदार के रूप में रॉकी का प्यार उसके लक्ष्य के आड़े आएगा। फिल्म के निर्माताओं ने कुछ समय पहले Sanjay Dutt का फर्स्ट लुक भी जारी किया था, जानकारी दी थी कि वो इस फिल्म में मुख्य विलन अधीरा के किरदार में नजर आने वाले हैं। KGF chapter 2 के लिए दर्शकों के बीच उत्सुकता का एक कारण Sanjay Dutt का किरदार अधीरा भी है। निर्माताओं ने ये उत्सुकता और भी ज़्यादा बढ़ा दी है जब अधीरा की हल्की सी झलक दिखी है टीज़र में, यानी कि पीछे से बैक पोर्शन उनका दिख रहा है। अधीरा सूर्यवर्धन का भाई है जिसका सपना है कोलार गोल्ड माइन पर राज करना। उधर रॉकी भी चाहता है कि वो इस सोने की खदान पर राज करे, इसीलिए रॉकी और अधीरा की लड़ाई आमने सामने की है। इस सीरीज़ की पहली फिल्म में सूर्यवर्धन का ही बेटा गरुड़ मुख्य विलन था। KGF chapter 2 की शूटिंग पूरी हो चुकी है, पोस्ट प्रोडक्शन का काम चालू है। अब तक इसके निर्माताओं ने फिल्म के रिलीज़ होने की तारीख की घोषणा भी नहीं की है। Prashanth Neel के निर्देशन में बनी ये फिल्म पहली कन्नड़ फिल्म होगी जो लगभग 100 करोड़ के बजट में बनाई गई है। जिस तरह फिल्म का टीजर और ट्रेलर ने यूट्यूब में धड़ाधड़ लाइक्स बटोरे हैं, दर्शकों को आकर्षित किया है, उससे यही लगता है कि फिल्म बॉक्स ऑफिस में धूम मची। तो आपको कितना इंतज़ार है KGF chapter 2 का, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इसी तरह के दूसरे अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल बॉलीग्राड स्टूडियोज़ को।